नमस्कार, current affairs by Sarvika में आपका स्वागत है। इस सप्ताह के करंट अफेयर्स के वीडियो से आपको जानने को मिलेगा विकसित भारत संकल्प यात्रा और पीएम जनमन, मिस यूनिवर्स 2023 की खिताब विजेता, लाइबेरिया और अर्जेंटीना के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति, दुनिया की पहली फ्लाइंग टैक्सी, ओपन एआई के सीईओ की बर्खास्तगी और पुनर्बहाली, 26वीं बार विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप के खिताब विजेता और भी बहुत कुछ। तो चलिए शुरू करते हैं करंट अफेयर्स 10 नवंबर से 24 नवंबर 2023। राष्ट्रीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने झारखंड से विक-, विकसित भारत संकल्प यात्रा और पीएम जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान पीएम जनमन की शुरुआत की। प्रधानमंत्री ने झारखंड के खूंटी में भगवान बिरसा मुंडा जयंती जनजाति गौरव दिवस के अवसर पर 24,000 करोड़ रुपए की लागत योजना प्रधानमंत्री जनजातीय आदिवासी न्याय महाअभियान पीएम जनमन का शुभारंभ किया। इस योजना का उद्देश्य जनजातीय वर्ग की सुविधा वंचित लोगों को सड़क, दूरसंचार संपर्क, बिजली, सुरक्षित आवास, साफ पेयजल, सुलभ शिक्षा, स्वास्थ्य और पोषण तथा आजीविका अवसर उपलब्ध कराना है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने विकसित भारत संकल्प यात्रा का भी शुभारंभ किया। इसका उद्देश्य प्रमुख सरकारी योजनाओं का लाभ पात्र लाभार्थियों तक सुनिश्चित करना है। इसके तहत श्री मोदी ने लोगों को जागरूक करने के लिए सूचना, शिक्षा और संपर्क वैन को भी झंडी दिखाकर रवाना किया। भारत और श्रीलंका की सेनाओं के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास अभ्यास मित्र शक्ति 2023 का नौवां संस्करण औंध यानी पुणे में शुरू हुआ है, जो 16 से 29 नवंबर तक चलेगा। यह अभ्यास सहयोगी प्रशिक्षण और रणनीतिक सहयोग के लिए भारतीय और श्रीलंकाई सशस्त्र बलों को एक साथ लाता है। भारत अमेरिका संयुक्त विशेष बल अभ्यास वज्र प्रहार 2023 का चौदहवां संस्करण 21 नवंबर को संयुक्त प्रशिक्षण नोड उमरोई में शुरू हुआ। अभ्यास वज्र प्रहार भारतीय सेना और अमेरिकी सेना के विशेष बलों के बीच आयोजित एक संयुक्त अभ्यास है। इसका उद्देश्य संयुक्त मिशन योजना और परिचालन रणनीति जैसे क्षेत्रों में सर्वोत्तम प्रथाओं और अनुभवों को साझा करना है।
भारत और नेपाल सेना के बीच संयुक्त अभ्यास सूर्य किरण का सत्रहवां संस्करण 24 नवंबर को पिथौरागढ़ में शुरू हुआ। भारत की मेजबानी में दूसरा वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ शिखर सम्मेलन वर्चुअल माध्यम से 17 नवंबर को आयोजित हुआ। यह सम्मेलन अधिक समावेशी और प्रगतिशील विश्व व्यवस्था की आम आकांक्षा को बनाए रखने के मंच के रूप में काम करेगा। सत्र की मेजबानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। Voice of global south summit के पहले संस्करण की मेजबानी इस साल जनवरी में भारत ने वर्चुअल माध्यम से की थी। उत्तराखंड के उत्तरकाशी में निर्माणाधीन सिलक्यारा सुरंग में फंसे 41 श्रमिकों को सुरक्षित निकालने के लिए राहत और बचाव अभियान जारी है। बचाव कार्यों में तेजी लाने के लिए भारतीय वायुसेना के हरकुलिस विमान की मदद से हैवी ऑगर ड्रिलिंग मशीन निर्माणाधीन सुरंग तक पहुंचाई गई। साथ ही अन्य मशीनों के द्वारा भी मलबा हटाने की कार्यवाही युद्ध स्तर पर चल रही है। अरनाला श्रेणी के जहाज अमीनी को तमिलनाडु के कट्टुपल्ली में L and T ship building के परिसर में लॉन्च किया गया था। उद्देश्य और design ASW shallow watercraft परियोजनाओं की श्रृंखला में चौथा Amini Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited GRSE का एक निर्माण है। यह जहाज विशेष रूप से तटीय जल में पनडुब्बी रोधी संचालन के साथ साथ कम तीव्रता वाले समुद्री संचालन और खदान बिछाने के संचालन के लिए डिजाइन किया गया है। अमीनी लक्षद्वीप के द्वीपों में से एक का नाम है। भारत और लिथुआनिया ने समुद्री द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने के लिए नई दिल्ली में बैठक की। पोत, पतन और जलमार्ग राज्य मंत्री शांतनु ठाकुर और लिथुआनिया के विदेश मंत्रालय में उप मंत्री एजिदिजस माइलुनास के बीच यह बैठक हुई। मंत्रालय ने कहा कि दोनों पक्षों ने क्लेपेडा बंदरगाह के अनूठे लाभ पर चर्चा की।
लिथुआनिया यूरोप के बाल्टिक क्षेत्र में एक देश है। यह तीन बाल्टिक राज्यों में से एक है। अन्य दो एस्टोनिया और लातविया हैं और बाल्टिक सागर के पूर्वी तट पर स्थित हैं। इसकी सीमाएँ उत्तर में लातविया, पूर्व में पूर्व और दक्षिण में बेलारूस, दक्षिण में पोलैंड और दक्षिण पश्चिम में रूस से मिलती है। इसकी राजधानी विल्नियस है। 11 मार्च 1990 को सोवियत संघ के औपचारिक विघटन से एक साल पहले लिथुआनिया अलग होने वाला पहला सोवियत गणराज्य बन गया, जब उसने अपनी स्वतंत्रता की बहाली की घोषणा की। वर्तमान लिथुआनियाई राष्ट्रपति गीतानास नौसदा को 26 मई 2019 को चुना गया था। सुश्री इंग्रिडा सिमोनिटे लिथुआनिया की प्रधानमंत्री हैं। कला और संस्कृति। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मथुरा में संत मीराबाई की 525वीं जयंती के अवसर पर आयोजित महोत्सव का उद्घाटन किया। कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री ने संत मीराबाई के सम्मान में एक स्मारक टिकट और सिक्का भी जारी किया। क्या आपको मालूम है, भारत की स्वतंत्रता के बाद मीराबाई पहली महिला थी जिनके सम्मान में स्मारक टिकट जारी किया गया था। शेनिस पलासियोस ने अल सल्वाडोर में आयोजित मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब जीत लिया है। वह इस प्रतिष्ठित सम्मान को प्राप्त करने वाली निकारागुआ की पहली महिला हैं। अंतर्राष्ट्रीय। डॉक्टर मोहम्मद मुइजू ने माले में आयोजित कार्यक्रम में मालदीव के आठवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। उपराष्ट्रपति हुसैन मोहम्मद लतीफ ने भी अपने पद की शपथ ली। मालदीव के मुख्य न्यायाधीश अहमद मुथासिम अदनान ने दोनों को शपथ दिलाई। बंगाल की खाड़ी के उत्तर पश्चिम और आसपास के क्षेत्र में बना कम हवा का दबाव उत्तर उत्तर पूर्व की ओर बढ़ गया है। इसने चक्रवाती तूफान मिढीली का रूप ले लिया है। मालदीव ने चक्रवात को मिढीली नाम दिया, जिसका अर्थ है विशाल पेड़। स्पेन की संसद ने गुरुवार को पेड्रो सांचेज को एक और कार्यकाल के लिए प्रधानमंत्री बनाने के लिए मतदान किया, जिससे जुलाई में अनिर्णायक आम चुनाव के बाद लंबे समय से चला आ रहा गतिरोध समाप्त हो गया। उनकी Spanish Socialist Workers Party PSOE ने कई क्षेत्रीय दलों के साथ अलग-अलग समझौते किए, जिसमें कैटलन अलगाववादियों के लिए माफी पर एक विवादास्पद विधेयक भी शामिल है।
संयुक्त राष्ट्र के विश्व मौसम संगठन ने वर्ष 2022 में जलवायु को गर्म करने वाली गैसों में रिकॉर्ड बढ़ोतरी की खबर दी है। संगठन की रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि वर्ष 1990 से 2022 के बीच वातावरण में ग्रीन हाउस गैसों का प्रभाव 50 प्रतिशत तक बढ़ा। ऐसा मुख्य रूप से जीवाश्म ईंधन के कारण हुआ। रिपोर्ट के अनुसार कार्बन डाइऑक्साइड की सघनता इस समय औद्योगिक क्रांति से पहले की तुलना में 50 प्रतिशत अधिक है। दो अन्य ग्रीन हाउस गैस मीथेन और नाइट्रस ऑक्साइड की सघनता भी बढ़ गई है। विश्व मौसम संगठन की यह रिपोर्ट 30 नवंबर से शुरू हो रहे संयुक्त राष्ट्र जलवायु संधि में शामिल देशों के शिखर सम्मेलन से पहले जारी की गई है। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने हाल में अपने मंत्रिमंडल में बड़ा बदलाव करते हुए गृह मंत्री सुएला ब्रेवरमैन को बर्खास्त कर दिया है। साथ ही पूर्व प्रधानमंत्री डेविड कैमरन को नया विदेश मंत्री नियुक्त किया गया है। प्रधानमंत्री कार्यालय डाउनिंग स्ट्रीट की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि पूर्व विदेश मंत्री जेम्स क्लिवरली को सुश्री ब्रेवरमैन के स्थान पर नया गृह मंत्री बनाया जाएगा। लाइबेरिया के राष्ट्रपति जॉर्ज वीह ने राष्ट्रपति चुनाव में अपनी हार स्वीकार कर ली है। पूर्व उपराष्ट्रपति जोसेफ बुकाई लाइबेरिया के अगले राष्ट्रपति होंगे। जेवियर माइली ने अपने प्रतिद्वंदी सर्जियो मासा को हराकर 19 नवंबर को आयोजित अर्जेंटीना के राष्ट्रपति चुनाव में जीत हासिल की है। अर्जेंटीना की राजधानी ब्यूनस आयर्स है और मुद्रा अर्जेंटीना पेसो है। क्या आपको मालूम है, रविंद्रनाथ टैगोर ने 1924 में अर्जेंटीना का दौरा किया था। वह विक्टोरिया ओकैम्पो के अतिथि के रूप में दो महीने तक वहाँ रहे। टैगोर ने अर्जेंटीना में अपने प्रवास के बारे में पूर्वी शीर्षक के तहत कविताओं की एक श्रृंखला लिखी। विक्टोरिया ओकैम्पो ने 1968 में विश्व भारती विश्वविद्यालय द्वारा डॉक्टरेट की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया था। गेर्ट वाइल्डर्स और उनकी पार्टी पीवीवी नीदरलैंड चुनावों में विजयी हुए हैं, लेकिन बहुमत के आंकड़े से दूर हैं। नीदरलैंड की राजधानी एम्स्टर्डम है।
विज्ञान और प्रौद्योगिकी। गुआंगज़ौ स्थित कंपनी एहांग ने अपने E H two one six S A A V के लिए दुनिया का पहला उड़ान योग्यता प्रकार प्रमाण पत्र प्राप्त किया है, जो दो यात्रियों को ले जाने के लिए डिजाइन किया गया एक पूरी तरह से स्वायत्त ड्रोन है। एहांग ने खुद को यह प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाली पहली कंपनी घोषित किया है, जिससे इसे चीन में यात्री परिवहन के लिए स्वायत्त इलेक्ट्रिक वर्टिकल टेक ऑफ और लैंडिंग विमान संचालित करने की अनुमति मिली है। संरक्षण प्रयासों के लिए एक जीत में शोधकर्ताओं ने पाया कि ब्लू व्हेल सेशल्स के पास हिंद महासागर के एक क्षेत्र में लौट आई हैं, जहां से इन्हें व्हेलिंग के कारण मिटा दिया गया था। शोध, जिसके निष्कर्ष लुप्तप्राय प्रजाति अनुसंधान के जर्नल में प्रकाशित किए गए थे, एक साल के पानी के नीचे की ऑडियो रिकॉर्डिंग पर आधारित था, जिसमें पाया गया कि जानवर इस क्षेत्र में महीनों बिताते हैं। बाजार और अर्थव्यवस्था। सैम अल्टमैन को ओपन एआई के सीईओ के रूप में बहाल किया जाएगा। चैट जीपीटी डेवलपर ने कहा कि वह उनकी बहाली के लिए सिद्धांत रूप में एक समझौते पर पहुंच गया है। सैन फ्रांसिस्को स्थित कंपनी ने शुक्रवार को अल्टमैन की आश्चर्यजनक बर्खास्तगी के बाद आंतरिक उथल-पुथल के कई दिनों के बाद यह घोषणा की। ओपन एआई के 750 कर्मचारियों में से लगभग सभी ने धमकी दी थी कि अगर बोर्ड उन्हें वापस नहीं लाता है तो वे इस्तीफा दे देंगे। खेलकूद। युवा कार्य और खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने घोषणा की है कि पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स नई दिल्ली में 10 से 17 दिसंबर के बीच आयोजित किए जाएंगे। उन्होंने यह भी बताया कि इन खेलों के अंतर्गत सात श्रेणियों के खेलों में देश भर से 1350 खिलाड़ी भाग लेंगे। भारत के पंकज आडवाणी ने 26वीं बार विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप का खिताब जीतकर इतिहास रच दिया है। पंकज आडवाणी ने सौरभ कोठारी को हराकर यह खिताब जीता है। पंकज ने अपना पहला विश्व खिताब 2005 में जीता था। ऑस्ट्रेलिया ने छठी बार क्रिकेट विश्व कप का खिताब जीत लिया है। अहमदाबाद में फाइनल में ऑस्ट्रेलिया ने मेजबान भारत को छह विकेट से पराजित किया। ऑस्ट्रेलिया ने 43 ओवर में चार विकेट पर 241 रन का लक्ष्य हासिल कर जीत दर्ज की। ट्रेविस हेड फाइनल में मैन ऑफ द मैच रहे। विराट कोहली टूर्नामेंट के सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज थे और प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट भी रहे।
मोहम्मद शमी टूर्नामेंट के सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज बने। धन्यवाद। यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, अपने परिचितों के साथ शेयर करें और अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब करें और देखते रहें current अफेयर्स बाय Sarvika.